नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? I hope मेरा वीडियो और वॉइस आप लोगों तक पहुंच रहा होगा। तो शुरू करने का समय हो चुका है आज का सेशन और देखते हैं आज हमारे पास कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। बस जैसा कि मैं छोटी सी जानकारी देती हूँ सेशन की शुरुआत से पहले, चैनल का नाम Ambitious Baba है, आपको सब्सक्राइब करना है अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाया करे जब भी हमारी क्लासेस लाइव होती हैं। साथ ही साथ रोज़ाना सुबह आठ पंद्रह पे आपको सेशन को अटेंड करना है रेगुलरली, और इसके बाद हम आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे जिसके बारे में जानकारी एंड ऑफ the session आपको मैं प्रोवाइड करूंगी। तो फटाफट से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए, इसका हिस्सा बनिए और पूरे सेशन को अटेंड करिए रोज़ाना, ठीक है। चलिए let's move ahead और देखते हैं आज हमारे पास कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्मेट में। और जानकारी दे दूं, आज एक सेशन और होना है ग्यारह बजे, रिवीजन सेशन होगा, वीकली सेशन होगा, वीक के सारे क्वेश्चंस को हम टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे, तो कृपया उस सेशन को भी अटेंड करना मत भूलिएगा। सो बिना वक्त गवाए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखो जरा, <clears throat> तो पढ़ते हैं question. Which state government has introduced fourth women policy to give more opportunities to women by considering the issue of women from all groups? किस राज्य सरकार ने सभी समूहों की महिलाओं के मुद्दों पर विचार करके महिलाओं को अधिक अवसर देने के लिए चौथी महिला नीति शुरू की है? चलो बात कर लेते हैं इसके बारे में। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, हिमाचल या फिर पंजाब। तो देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका जो सही उत्तर है वो है ए, इट्स महाराष्ट्र। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे, तो इसके बारे में बातचीत कर लेते हैं। तो महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम साहब हैं देवेंद्र फडणवीस, इन्होंने ये जानकारी दी है कहाँ पे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में, कि स्टेट इंट्रोड्यूस करने जा रहा है चौथा महिला पॉलिसी है, फोर्थ वुमेन पॉलिसी, जो कि और अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करेगा महिलाओं को। किस तरह से उनके जो भी इश्यूज़ हैं उनको कंसिडर करके, आ, जितने भी उनके जितने भी वुमेन ग्रुप्स हैं उनके तरफ से जो भी इश्यूज़ आते हैं उनको कंसिडर किया जाएगा और साथ ही साथ उनको और अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी। ऑब्जेक्टिव क्या है, इंट्रोड्यूस करना एक रिहैब स्कीम उनके लिए जिनका एज ग्रुप क्या है अट्ठारह साल से ऊपर, फ्रॉम the orphanage, जो कि ऑर्फनेज यानी अनाथ आश्रम से आते हैं, to start a Hirkani room कक्षा या एक कक्षा रूम ब्रेस्ट फीडिंग के लिए महिलाओं के लिए जो फीड करती हैं बच्चों को, उनके लिए एक रूम हर पुलिस स्टेशन में। Then government ने प्रपोज किया है कि वो प्रोवाइड करेगा इक्वल और डिग्निफाइड पोजीशन महिलाओं को हर सेक्टर में, ठीक है। चलो इसी बात पे महाराष्ट्र की कैपिटल तो हमें पता है मुंबई है, सीएम है एकनाथ शिंदे और गवर्नर है रमेश बैस। चलो बढ़ो आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which UTs government has celebrated International Women's Day 2023 by organizing a plantation program under the theme पेड़ लगाओ बेटी के नाम? <coughs> Excuse me, किस केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने पेड़ लगाओ बेटी के नाम विषय के तहत वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित करके अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 मनाया है? दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, लद्दाख या पुडुचेरी। तो आपको पता है हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वुमेन्स डे मनाया गया है 8 मार्च को, तो कई प्रोग्राम्स आयोजित किए गए हैं और उसी के तर्ज पे ये सेलिब्रेशन हुआ है पेड़, पेड़ लगा के, ठीक है। तो ये है कहाँ का? C, it's Jammu and Kashmir, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। तो जे एंड के की सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय वुमेन्स डे 8 मार्च को मनाया है प्लांटेशन प्रोग्राम के माध्यम से। थीम क्या है? पेड़ लगाओ बेटी के नाम। ये जो इनिशिएटिव है इसमें इन्वॉल्व है महिलाएं और बच्चियां, जो कि एफॉरेस्ट्रेशन, एनवायरमेंटल कंजर्वेशन और अवेयरनेस फैलाने में, जागरूकता फैलाने में मदद करेंगी। इसके अलावा लगभग 1000 सैपलिंग्स यानी पौधे, 1000 सैपलिंग्स किसकी? अलग अलग स्पीसीज प्लांट्स के, उनको क्या किया गया है? लगाया गया है। कहाँ लगाया गया है? National highway ring road N H forty four, Chak Avtara panchayat of Bishnah tehsil of Jammu district, ठीक है। और ये जो महिलाएं, इन्होंने जो सैपलिंग्स लगाई हैं, इनको नाम दिया है अपनी बेटियों का और प्लेज किया है कि वो इन्हें प्रोटेक्ट करेंगी, ठीक है। चलो इसी बात पे बढ़ते हैं आगे और एक और क्वेश्चन जम्मू कश्मीर का ही है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको आने वाले एग्जाम में बिल्कुल मिल सकता है। पढ़ो तो ज़रा। तो जो लोग अभी अभी आए हैं, गुड मॉर्निंग गाइस, क्वेश्चन पढ़ लें ज़रा जल्दी से। इंडियन आर्मी, ठीक है, install the tallest iconic national flag in the district of Jammu और कश्मीर। Good morning Nilesh. भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर के किस जिले में सबसे ऊंचे या सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज स्थापित किया है? श्रीनगर, अनंतनाग, बारामूला, मुजफ्फराबाद, डोडा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ज़िले हैं जम्मू कश्मीर के, अक्सर न्यूज़ में बने रहते हैं अपने कारनामों के लिए, ठीक है ना। और अगर यहाँ पे बात करें तो ये है डोडा, हम बात कर रहे हैं डोडा की, तो डोडा के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये तो बता ही दिया, भारतीय सेना ने सबसे ऊंचा राष्ट्रध्वज डोडा में फहराया है और इसे इंस्टॉल किया गया है 100 फीट ऊंचे पोल पे और हाईएस्ट ट्राई कलर है डोडा डिस्ट्रिक्ट का। इसके अलावा general officer commanding of army delta force, नाम क्या है, मेजर जनरल अजय, इन्होंने फहराया है झंडा और ये उनके लिए है, जवानों के लिए है जिन्होंने देश के लिए अपनी जान गंवाई है यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, डोडा की बात करते हैं तो काफ़ी चर्चित डिस्ट्रिक्ट है जम्मू डिवीजन का, जहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं, है ना। चलो, और यहाँ पे आ, काफ़ी डिप्लॉयमेंट है आर्मी का, काफ़ी जवान यहाँ शहीद, ये झंडा फहराया गया है। Next question, no smoking day, okay, is observed every year on which day? No smoking day हर साल किस दिन मनाया जाता है? Second Wednesday of March, second Thursday of March, second Friday of March, second Saturday of March या सेकेंड ट्यूसडे ऑफ मार्च। तो इस बार ये मनाया गया है 8 मार्च को। आ, इसका कोई डेट डिसाइडेड नहीं होता है, तो अब आप समझ ही गए होंगे 8 मार्च को अगर मनाया गया है नो स्मोकिंग डे, यानी बुधवार था उस दिन, सेकेंड दूसरा बुधवार था मार्च का, ठीक है। तो इतनी बात हो गई, 8 मार्च को मनाया गया, दूसरे बुधवार मार्च को मनाया जाता है। थीम देखो है क्या इसका, नहीं थीम इन्होंने नहीं दिया है, ऑब्जेक्टिव दिया है इनकरेज करना लोगों को, जाहिर सी बात है स्मोकिंग को क्विट करिए, क्विट करिए, काफ़ी हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं आपकी है, आपकी हेल्थ पे, साथ ही साथ आपके आसपास रहने वाले लोगों के ऊपर। तो एक तो एक एक्टिव स्मोकर होता है जो कि खुद स्मोक करता है, दूसरे होते हैं पैसिव स्मोकर जो आसपास आपके रहते हैं और उनके लिए भी ये हानिकारक होता है। तो ये काफ़ी रोग, कर्क रोग, कैंसर, लंग से, थ्रोट से रिलेटेड रोग, माउथ, ब्लैडर और किडनी को प्रभावित करता है, ठीक है ना। Next question, the fourth Y twenty consultation meeting has been organised in which city? चौथी वाई ट्वेंटी परामर्श बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? नासिक, मुंबई, पुणे, नागपुर या Thane? Fourth Y twenty consultation meeting, तो ये तो समझ ही रहे हो, वाई ट्वेंटी यूथ ट्वेंटी और ये जी ट्वेंटी के तर्ज पे ही चल रही है ये मीटिंग। और सी इट्स पुणे, पुणे में इसका आयोजन हुआ है। तो भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत चौथी वाई ट्वेंटी कंसल्टेशन मीटिंग का और आ, को आयोजित किया गया है पुणे महाराष्ट्र में। और इसे आयोजित कहाँ किया जा रहा है? सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी लावाले, आ, किसके साथ कोलैबोरेट करके? मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स के साथ। तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री और इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर कंबाइनली, क्या नाम है इनका, अनुराग ठाकुर जी यहाँ पे चीफ गेस्ट थे इस सेरेमनी के। और थीम देख लो इसका क्या था, peace building and reconciliation ushering in an era of no war. तो ये देख लेना कहाँ पे है। और इसी बात पे एक बार लिस्ट का रिवीजन कर लेते हैं हम, हमारी लिस्ट जो कि बढ़ती जा रही है जी ट्वेंटी वाली, है ना। तो हमने पढ़ा था पहली एनवायरनमेंट और क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी वर्किंग ग्रुप की मीटिंग गांधीनगर गुजरात में 27 से 29 मार्च 2023 को आयोजित हुई है। फिर सिविल 20 इंसेप्शन मीटिंग नागपुर महाराष्ट्र में 20 से 22 मार्च को आयोजित हुई है, होगी, होगी, हुई नहीं है, होगी अली। फिर और ये भी 27 से 29 मार्च को आयोजित होगी, ये आ, ये आयोजित होने वाली लिस्ट है, ठीक है। फिर पहली लेबर 20 मीटिंग अमृतसर पंजाब 19 से 20 मार्च को आयोजित होगी। फिर second business B twenty meeting Aizawl Mizoram 1 से 3 मार्च को हो चुकी है ये वाली। और जी ट्वेंटी मिनिस्टर्स मीटिंग नई दिल्ली में हमने बात की थी 1 से 2 मार्च को, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ध्यान रखना। फिर G twenty meeting on anti corruption working group Gurugram Haryana में 1 मार्च को हो गई है। तो इसमें से कुछ होने वाली हैं और कुछ हो चुकी हैं, ये दोनों लिस्ट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। तो भाई अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following country has open military service to two women for the first time in 25 years. तो आप देख रहे हैं किस तरह से महिलाओं को सशक्त किया जा रहा है वैश्विक स्तर पे, ग्लोबली वुमेन एम्पावरमेंट बढ़ोतरी हो रही है, है ना। निम्नलिखित में से किस देश ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा खोली है? South Africa, Colombia, Japan, Thailand और यूके। तो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सही उत्तर क्या है? मिलिट्री सर्विस टू वुमेन 25 सालों में पहली बार, ये है कोलंबिया, ठीक है। तो कोलंबिया ने 25 सालों में पहली बार मिलिट्री सर्विस के दरवाजे खोले हैं महिलाओं के लिए। तो लगभग 1296 महिलाओं को लिस्ट किया गया है कोलंबिया आर्मी के द्वारा फरवरी 23 में। और आ, अब यहाँ पे देखो क्या है, कोलंबिया में एक रूल है कि कंपलसरी मिलिट्री सर्विस दी जाती है जो मेल्स होते हैं उनको 18 से 24 के आयु वर्ग वाले, ठीक है। अब इसके तहत ये आर्मी इन ये जो यंग स्टाफ होता है इस पर काफ़ी निर्भर होता है, निर्भर रहती है, जो कि प्रोटेक्ट करता है उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और अलग-अलग जो भी रिक्वायरमेंट होती हैं, जैसे ड्रग के अगेंस्ट काम है करना, ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और जो रेबल ग्रुप्स हैं उनके अगेंस्ट ये, ये जो फौज तैयार करते हैं वो या यंग रिक्रूट्स की, वो इनके लिए काफ़ी कारगर होती है। अब उन्होंने अलाउ कर दिया फीमेल्स जो कि सेम एज ग्रुप की है कि वो भी वॉलंटियर कर, यहाँ ये कंपल्शन नहीं है, ठीक है, मेल्स के लिए कंपल्शन है, यहाँ पे वॉलंटरी है कि वो भी अलग-अलग रोल्स में योगदान दे सकती हैं मिलिट्री के लिए, ठीक है। कोलंबिया की कैपिटल देखो क्या है, बोगोता, ठीक है। Currency is Colombian peso, president है गुस्तावो पेत्रो और कॉन्टिनेंट है साउथ अमेरिका, ठीक है। Next question, which company has launched a digital campaign called Digit All Innovation and Technology for Gender Equality? अच्छा, किस कंपनी ने digital innovation and technology for gender equality नामक डिजिटल अभियान शुरू किया है? Aditya Birla Sun Life Mutual, Cholamandalam MS Insurance, Kotak Mahindra Asset Management Company, Franklin Templeton, Templeton Mutual Funds, HDFC Mutual Fund. तो Digit All Innovation and Technology for Gender Equality ये है Kotak Mahindra Asset Management Company, ठीक है। तो to drive the culture of digital literacy, यानी डिजिटल, अभी आप जानते हो डिजिटलाइजेशन भारत में कितना फैल रहा है और इसी कल्चर को आगे बढ़ाते हुए uh, इस ड्राइव को आगे बढ़ा बढ़ाते हुए कहाँ महिलाओं तक, यानी महिला विमेन फ्रेटर्निटी तक इस साल मनाया गया इंटरनेशनल वुमेन्स डे को। और Kotak Mahindra Asset Management Company ने लॉन्च किया है digital campaign Digit All Innovation and Technology for Gender Equality, ठीक है। और अगर हम बात करें तो ये कैंपेन जो है वो बात करता है डिजिटल इंक्लूजन की, यानी इंक्लूजन मतलब इंक्लूड करना, किसमें इंक्लूड करना, डिजिटल सेक्टर में किसको इंक्लूड करना, वो वर्ग जो अभी तक इंक्लूडेड नहीं है, ताकि हमारा ये कैंपेन सक्सेसफुल हो चुके, ठीक है। और इस तरह के हैशटैग्स को यूज़ किया जा रहा है। फिर आगे डिजिटल कैंपेन की बात करें तो ये शोकेस करेगा कोटक ग्रुप विमेन एम्प्लॉयज़ को, वो शेयर करेंगी अपनी स्टोरी, सपोर्ट करेंगी किस तरह से उन्होंने मदद की है महिलाओं की, उनकी लाइफ को बेहतर बनाने में, उनको एम्पावर किया है और जो नॉलेज है डिजिटल लिटरेसी से रिलेटेड वो प्रदान करेंगी, ठीक है। तो ओवरऑल महिलाओं को सशक्त करने के लिए, डिजिटली सशक्त करने के लिए ये कैंपेन चलाया गया बस। इसके अलावा एमडी और CEO Kotak Mahindra Asset Management Company के कौन है? नीलेश शाह, ठीक है, नीलेश शाह। बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन है। Which of the following bank has partnered with Aadhaar Housing Finance Limited to offer home loans at competitive interest rates to customer from lower and middle income groups? निम्नलिखित में से किस बैंक ने निम्न और मध्यम आय वर्ग के ग्राहकों को प्रतिस्पर्धी ब्याज दरों पर होम लोन देने के लिए आधार हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के साथ साझेदारी की है? South Indian Bank, Axis Bank, then Yes Bank, HDFC Bank, IDFC Bank, IDFC First Bank.
ये है सी, येस बैंक। ठीक है, आओ बात करते हैं। तो येस बैंक ने पार्टनरशिप की है आधार हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड से, ताकि ऑफर करें home loans competitive interest rate पे कस्टमर्स को जो कि लोअर और मिडिल इनकम ग्रुप से आते हैं। अब इस पार्टनरशिप के तहत जो एंटिटीज़ हैं वो प्रो, प्रोवाइड करेंगी प्रोडक्ट्स, किस तरह की सुविधाएँ या services, home loans salaried employees के लिए, फिर लोन प्लॉट परचेज कंस्ट्रक्शन के लिए, home improvement loan, loan against residential commercial property, balance transfer और टॉपअप, ये कुछ लोन्स हैं जो कि कस्टमर्स को प्रोवाइड किए जाएंगे जो लोअर यानी गरीबी या मिडिल इनकम ग्रुप से आते हैं। ठीक है, ये पार्टनरशिप है is in accordance with the co-lending framework of Reserve Bank of India, जो कि इनेबल करता है बैंकों को और नॉन बैंकिंग कंपनीज को कि वो जॉइंटली एक साथ आएँ और वित्तीय सहायताएं प्रोवाइड करें जो भी रिक्वायरमेंट है उस सेक्शन की जो कि अनसर्व्ड है, यानी उन तक सुविधाएं पहुंच नहीं पा रही हैं और वो अंडर सर्व्ड है। ठीक है, यानी जहां तक सुविधाएं अब तक पहुंची नहीं है तो उन दोनों ही सेक्शंस को ये यहाँ तक फाइनेंशियल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने के लिए ये आरबीआई का प्रोविजन है कि बैंक किसकी मदद से, नॉन बैंकिंग कंपनीज की मदद से ये सुविधाएं उन तक पहुंचा सके। ठीक है, येस बैंक 2004 में स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है, एमडी सीईओ प्रशांत कुमार हैं, चेयरमैन सुनील मेहता है और टैगलाइन है एक्सपीरियंस आर एक्सपर्टाइज। तो अभी भी काफ़ी ऐसे सेक्टर्स हैं जहां बैंक्स नहीं पहुंच पाते हैं, तो वहां वो non banking financial institutions NBFCs का मदद से बैंकिंग सॉल्यूशंस को प्रोवाइड कराते हैं। अच्छा, इसी बात पे हम देखते हैं कुछ एमओयूज हैं हमारे पास, आ, हम डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने पार्टनरशिप किया है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ ताकि ऑफर करे लाइफ इंश्योरेंस ऑफरिंग्स कस्टमर्स को। सारस्वत बैंक ने पार्टनरशिप किया है टारगेट के साथ डिप्लॉय करने के लिए ओमनी चैनल बैंकिंग। आईसीआईसीआई ने एमओयू साइन किया है बीएनपी परिबास के साथ प्रोवाइड करने के लिए वित्तीय सर्विसेज। और एचडीएफसी ने पार्टनरशिप किया है एनआईआईटी लिमिटेड के साथ बिल्ड करने के लिए pipeline of high quality. SBI general insurance ने पार्टनरशिप की है एचपी पुलिस और डोअर्स एनजीओ के साथ रिड्यूस करने के लिए नंबर ऑफ ट्रैफिक एक्सीडेंट्स। ठीक है, पढ़ो, चलो चलो रिवीजन तो करते रहेंगे साथ ही में। फिलहाल अगला क्वेश्चन पढ़िए। Which bank has joined hands with FMCG giant ITC to offer lending products and services to farmers? किस बैंक ने किसानों को ऋण देने वाले उत्पादों और सेवाओं की पेशकश करने के लिए एफएमसीजी दिग्गज आईटीसी के साथ हाथ मिलाया है? Federal Bank, Axis Bank, Yes Bank, HDFC Bank, IndusInd Bank.
तो इसकी अगर हम बात करें तो ये है एक्सिस बैंक। हाँ, तो तीसरा largest private sector lender bank है भारत का एक्सिस बैंक, जिसने हाथ मिलाया है एफएमसीजी जायंट आईटीसी के साथ ताकि वो लेंड कर सके, ऑफर कर सके लेंडिंग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज किसानों को, जो कि हिस्सा है आईटीसी एग्रीकल्चर को इकोसिस्टम के, ठीक है। और ये पार्टनरशिप एक्सपेक्टेड है कि ये इनेबल करेगी एक्सिस बैंक को कि वो रीच आउट कर सकेगा अगेन अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड फार्मर्स जो कि गाँव में रहते हैं, जिन तक ये पहुँच नहीं पा रहा है। अब इस टाइप के तहत बैंक क्या करेगा, वो लेवरेज करेगा I T C M A A R S यानी meta market for advance agricultural services. एक सर्विस है जो कि प्रोवाइड करेगा किसानों को फुल स्टैक एग्रीटेक एप्लीकेशन, ताकि वो रीच आउट कर सके फार्मर्स तक, यानी एक ऐप स्टार्ट करेगा जिसके माध्यम से वो फार्मर्स तक पहुँच सके और उनकी वित्तीय रिक्वायरमेंट्स को एड्रेस कर सके। एक्सिस बैंक की बात करें तो वो ऑफर करेगा एक एक्सटेंसिव रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स और सर्विसेज फार्मर्स को अपने रूरल, अर्बन और सेमी अर्बन ब्रांचेस जो कि लोकेटेड हैं 656 डिस्ट्रिक्ट्स भारत की, ठीक है। तो एक्सिस बैंक 1993 में स्थापना हुई है, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है, चेयरमैन है राकेश मखीजा, एमडी सीईओ का नाम है अमिताभ चौधरी और टैगलाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी। तो ये अभी हमने कुछ एमओयूज के बारे में पढ़ा, तो उसी में आगे देखो है साउथ इंडियन बैंक ने पार्टनरशिप किया है सेल के साथ प्रोवाइड करने के लिए वित्तीय सहायता जो डीलर्स हैं सेल की उनको। फिर एक्सिस बैंक ने एमओयू साइन किया आईआईएससी बेंगलुरु के साथ सेटअप करने के लिए सेंटर फॉर मैथमेटिक्स और कंप्यूटिंग, वेरी इंपॉर्टेंट। हॉकी वाली सरपंच ने साइन किया अग्रीमेंट नाबार्ड के साथ फार्मर्स को मजबूत करने के लिए। एक्सिस बैंक ने पार्टनरशिप किया ओपन के साथ लॉन्च करने के लिए एक fully digital current account. Niva Bupa और सुंदरम फाइनेंस ने साइन किया है कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट। तो ये बैंकिंग सेक्टर के अग्रीमेंट्स थे, एमओयूज थे, आ, अक्सर रिवीजन हो नहीं पाता है इसका, तो आज हैं तो रिवाइज करा दे रहे हैं। तो फिलहाल अगला क्वेश्चन पढ़िए, और ये है एक अपॉइंटमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट। जब मैं कहती हूँ वेरी इंपॉर्टेंट तो वहाँ लिख लिया करो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, और बिल्कुल मिलेगा एग्जाम में। Who has become the first women officer to command electronics and mechanical engineering unit near China border? तो चीन सीमा के पास इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियरिंग इकाई की कमान संभालने वाली पहली अधिकारी, अधिकारी, महिला अधिकारी कौन बनी है? गीता राणा, अरुणा मिलल, अप्सरा ए अय्यर, जननी रामचंद्रन, सोननी गुजरा। तो ये नाम तो हम हाल फिलहाल में पढ़ रहे हैं और इनके बारे में अभी आपको मैं बताऊंगी भी। पहले इनका नाम देख लेते हैं जिन्हें ये डिप्लॉय किया गया है महिला अधिकारी के तौर पे। अरे अधिकारी तो वैसे भी हैं इस पोस्ट पे। <clears throat> गीता राणा, ठीक है। चलो देखते हैं। अरे पवन, डी नहीं है ऑप्शन इसका, देखो पहले इनको, कर्नल गीता राणा ये बन गई है पहली महिला ऑफिसर जो कि कमांड करेंगी किसको, to command a field workshop. देखो ये Indian Army Corps of Electronic and Mechanical Engineering से बिलोंग करती हैं, पहली महिला अधिकारी हैं इंडियन आर्मी की जो कमांड करेंगी फील्ड वर्कशॉप कहाँ पे, फॉरवर्ड फ्रंट ईस्टर्न लद्दाख में। अगर मैडम की बात करें तो ये कर्नल हैं in the corps of electronics और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। अब और थोड़ा सा देखते हैं इनके बारे में कुछ है। अब इसी बात पे इंडियन आर्मी ने अप्रूवल दे दिया है आ, महिला ऑफिसर्स का कि वो इस तरह के कमांड, इस तरह के रोल्स जो हैं वो अपना सकती हैं, अभी तक अलाउड नहीं था, ठीक है। अब कर्नल गीता की बात करें तो पहली बन जाएंगी वो। इसके अलावा हाँ फर्स्ट हो गई, इससे ज़्यादा यहाँ पे कुछ है नहीं। और देखो क्या है, अब इसी बात पे हम कुछ अपॉइंटमेंट लेते हैं। एक तो कर्नल गीता का नाम हो गया, ठीक है। कल हमने पढ़ा था ग्रुप कैप्टन धामी, याद आ रहा है, पहली महिला ऑफिसर इंडियन एयरफोर्स की हैं जो कमांड करेंगी missile squadron western sector facing Pakistan. ये चाइना को, चाइना फ्रंट जो हमारा है वहां पे करेंगी गीता मैडम, और ये है धामी मैडम का है ये वेस्टर्न सेक्टर जो फेस करेगा पाकिस्तान। और नेक्स्ट है शिवा चौहान, ये मैं ना जाने कितनी बार बता चुकी हूँ, पहली महिला ऑफिसर है जो कहाँ सियाचिन में इनको पोस्ट किया गया है, तो ये नाम याद रखिएगा। फिर आते हैं पहली महिला ऑफिसर जो कि कमांडर होंगी फाइटर यूनिट आईएएफ में, उनका नाम क्या है, शैलजा धामी, वही ऊपर वाली शैलजा धामी यही, ठीक है। आ, फिर इंडियन आर्मी के जज पहली बनी, माफ कीजिएगा आर्मी नहीं है, पहली भारतीय अमरीकी जज बनी, इतना ज़्यादा आर्मी आर्मी हो गया, न्यूयॉर्क कोर्ट में अरुण सुब्रमण्यम। फिर मैरीलैंड की पहली इंडियन अमेरिकन जो अमरीकी भारतीय मूल की अमरीकी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है अरुणा मिलर। बार बार देखो ये नाम इसीलिए रिवाइज करा रहे हैं। First Indian American women president of Harvard Law Review Apsara A Iyer. LGBT women of colour city council in the state in the US state of California Janani Ramachandran. और लास्ट वाला है पहली minister new ministry of indigenous people in Brazil Sonia Guajajara, ठीक है। तो ये कुछ नाम हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट नेम्स है, कृपया नोट कर लीजिएगा और याद भी रखिएगा। गुड मॉर्निंग सुप्रिया, बिल्कुल पढ़ती हूँ। कहाँ मैसेज किया सुप्रिया बेटा आपने मुझे? नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ें। Neiphiu Rio was sworn in as the chief minister of which state for a record fifth time? तो समझ ही गए होंगे कहाँ की बात हो रही है ये। नेफ्यू रियो ने रिकॉर्ड पांचवी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? त्रिपुरा, नागालैंड, असम, मणिपुर, मेघालय। चलिए देखते हैं कहाँ के लिए ली है शपथ।
नेफ्यूरियो तो लगातार बने हैं पांचवी बार, गलत बात है भाई, है ना। चलिए देखते हैं, बट लोगों को पसंद आ रहे हैं, है ना, तभी दुबई बने हैं। नागालैंड, ठीक है, तो बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा नॉर्थ ईस्ट का प्रदेश है, आजकल काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है। नेफ्यूरियो बन गए हैं सीएम साहब नागालैंड के पांचवी बार कोहिमा में। इसके अलावा स्टेट में दो डेप्यूटी सीएम होंगे, one from alliance partners NDPP और बीजेपी। तो ये अलायंस से फॉर्म हुई है ये गवर्नमेंट, और इन दोनों के ही एक एक डेप्यूटी सीएम भी बनाए जाएंगे। असेंबली इलेक्शंस हुए थे साठ सीटों पे नागालैंड में, जिसमें एनडीडी, एनडीपीपी और बीजेपी को सैंतीस सीट्स मिले हैं और एनडीडीपी को पच्चीस सीट्स मिले हैं और बीजेपी को बारह, है ना। तो अलायंस करके मिल गई सरकार, बट मिल गई सरकार, है ना। नागालैंड की बात करें, कैपिटल is Kohima, CM है नेफ्यू रियो और गवर्नर है ला गणेशन, ठीक है। Next question. <laughs> ओके सुप्रिया, अच्छा लगा जान के। Next question, Ramchandra Paudel has been elected as the new president of which country? Ramchandra Paudel किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? श्रीलंका, नेपाल, भूटान, मॉरिशस, बांग्लादेश। रामचंद्र पौडेल तो कुछ भारतीय नाम है तो आसपास ही होगा, है ना। तो विद्या देवी को ये रिप्लेस करेंगे तो समझ ही गए होंगे कौन सा देश, इट्स नेपाल। तो नेपाली कांग्रेस के सीनियर लीडर हैं रामचंद्र पौडेल, जिन्हें बनाया गया है नया राष्ट्रपति नेपाल का। सक्सीड करेंगे विद्या देवी भंडारी को नेपाल के हेड ऑफ स्टेट के तौर पे। ये फॉर्मर स्पीकर हैं प्रतिनिधि सभा के, जो कि लोअर हाउस है पार्लियामेंट ऑफ नेपाल का, ठीक है। आ, बात करते हैं इसके बारे में। और ये तीसरा प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है नेपाल का दो हज़ार आठ के बाद से, ठीक है। तो बात करते हैं नेपाल की बात करें, काठमांडू कैपिटल है, करेंसी नेपाली रुपया है। रामचंद्र पौडेल प्रेसिडेंट बन गए हैं और प्राइम मिनिस्टर भी हाल ही में बने थे पुष्प पुष्प कमाल धमा दहल, ठीक है। और इसी बात पे कुछ रिवीजन करते हैं। प्राइम मिनिस्टर नेपाल की तो बन गई पुष्प कुमार दहाल। कुवैत के प्राइम मिनिस्टर कल हमने पढ़ा था Sheikh Ahmad Nawaf Al Sabah, president of Vietnam Vo Van Thuong, तो वी से वो, वी से वियतनाम, है ना। बांग्लादेश के प्रेसिडेंट मोहम्मद शहाबुद्दीन और president of Cyprus Nikos Christodoulides, ठीक है ना। चलो बढ़ो आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन।
Uh, who has been appointed as the new managing director and chief executive officer of Axis Mutual Fund? Axis Bank नहीं है, ठीक है। एक्सिस म्यूचुअल फंड के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे चुना गया है? राजेश वर्मा, प्रसाद के पनिकर, संजय खन्ना, बी गोपाल कुमार, संजय कुमार वर्मा। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या कहना चाह रहे हैं। कुछ सेकंड्स और दो जरा मुझे, फिर इसका आंसर ले लेते हैं। हम्म, यह है डी, बी गोप कुमार। तो बी गोप कुमार को बनाया गया है नया मैनेजिंग डायरेक्टर और chief executive officer Axis mutual fund का, और ये चंद्रेश निगम को रिप्लेस करेंगे जो कि, अ, सीईओ के तौर पे स्टेप डाउन करेंगे। Security exchange board of India ने हाल ही, अ, बार कर रखा था एक्सिस म्यूचुअल फंड के former fund manager Viresh Joshi को सिक्योरिटीज मार्केट से मई 2022 से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इतनी बातें हो गई। कुछ अपॉइंटमेंट्स देख लो बैंकिंग सेक्टर के हमारे पास हैं। एच डी एफ सी में दोबारा से बन गए हैं शशिधर जगदीशन, हमें पता है एम डी सी ओ, अच्छी बात है। फिर member of advisory committee S I F L, S E F L, R B I ने बनाया है वी रामचंद्रा को। C E O J P Morgan Chase और को, अ, इंडिया के लिए प्रभदेव सिंह को सी ई ओ बनाया गया है। आर बी आई के डेप्टी गवर्नर दोबारा से रीअपॉइंट हुए हैं माइकल पात्रा। फिर M D C E O Paytm payments bank limited Surendra Chawla, interim C E O Bharat Pay Nalin Negi. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट। कल गाइज इससे रिलेटेड मैंने अलग से एक क्लास भी ले ली थी, मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया था what is this. तो पहले तो देखो NISAR was handed over to ISRO, और NISAR is an earth observation satellite jointly developed by ISRO and which space agency. तो दो स्पेस एजेंसीज हैं जिन्होंने मिलके इसको बनाया है और आपको बताना है किसने बनाया है। और हाल ही में ये जो करार हुआ था उसके तहत निसार को डिलीवर कर दिया गया है बेंगलुरु में। ठीक है, जाक्सा, ना, नासा, रॉसकॉस्मोस, E S A, SpaceX. ठीक है, तो स्पेसएक्स एलन मस्क वाली, जैक्सा जापान की, नासा यूएस की, रॉसकॉस्मोस रशिया की, E S A, European union की। ठीक है, तो स्पेस एजेंसीज हैं आपकी, और एन से निसार और एन से नासा। ठीक है, तो एक तरह की अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है ये। ठीक है, तो वन बाय वन पढ़ते हैं। तो यूएस की एयरफोर्स का ये मिशन था, उसने निसार जो कि एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, बहुत गंदी सी आवाज़ थी ना। चलो, एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जिसे डेवलप किसने किया है? नासा और इसरो ने, जो कि एक इंडियन स्पेस एजेंसी है। ISRO is Indian space agency. अच्छा, यूएस की एयरफोर्स का सी सेवेंटीन एयरफोर्स लेकर आया था NASA ISRO synthetic aperture radar. क्या निसार का फुल फॉर्म, ठीक है, NASA ISRO synthetic aperture radar जो बेंगलुरु में पहुंचा है। सैटेलाइट का आउटकम जो है वो कोलैबोरेशन है, मतलब ये कोलैबोरेशन से बना है। अमेरिकन स्पेस एजेंसी नासा और इसरो ने कंबाइंडली इसको बनाया है। अब इसका काम क्या है अभी बात करते हैं, हमने वैसे अलग से सेशन में आपको बता दिया है। पहले तो जानो इसे लॉन्च कब किया जाएगा। 2024 में सतीश धवन स्पेस सेंटर आंध्र प्रदेश से into a near polar orbit. ये अपनी तरह का पहला, ध्यान दीजिएगा, पहला first radar of its kind in space to systematically map earth, यानी अर्थ का मैपिंग करेगा ये, एक महीने में चार से छः बार मैपिंग करेगा और आम आदमी की भाषा में मैपिंग करेगा और हमें हाई रेजोल्यूशन वाली पिक्चर्स प्रोवाइड करेगा, ताकि जो भी रिसर्च वर्क है related to weather, agriculture, terrorism या अलग-अलग जो क्लाइमेट चेंज है जैसे कि आइस मेल्टिंग और कार्बन एमिशन है या ऑयल स्पिलिंग है, इन सब के बारे में जानकारी हासिल करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें दो तरह की टू डिफरेंट रडार फ्रीक्वेंसीज का इस्तेमाल किया जाएगा, एल बैंड और एस बैंड, जिसकी मदद से प्लैनेट की सरफेस में जो भी चेंजेस आ रहे हैं उनको स्टडी किया जाएगा और मेजर किया जाएगा। ठीक है, तो कृपया वो जो अलग से सेशन लिया एक बार देखिएगा ज़रूर। इसरो की बात करें, 15 अगस्त 1969 को स्थापना हुई, हेडक्वार्टर बैंगलोर कर्नाटका में, पहले चेयरमैन विक्रम भारा, विक्रम साराभाई साहब, ठीक है, और दसवें चेयरमैन है अभी एस सोमनाथ साहब, इन्होंने के सिवान को रिप्लेस किया था। आर्यभट्टा की बात करें तो इंडिया का पहला सैटेलाइट है जिसे 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया है। और ये जो निसार सैटेलाइट है, अभी आप देख रहे हैं हाल फिलहाल में किस तरह से अर्थक्वेक्स आए हैं अलग-अलग देशों में, भारत में भी कुछ झटके महसूस किए गए हैं, उनकी वजह से नहीं, अपने अलग झटके महसूस किए गए हैं। तो कई बार उत्तराखंड और इस तरह के जो स्टेट्स हैं अक्सर प्राकृतिक आपदाएं आती रहती हैं, तो उनके बारे में पहले से जानकारी हो सकेगी अगर हमारे पास इस तरह की टेक्नोलॉजी सक्सेसफुली जो ये लॉन्च है ये सक्सेसफुल हो जाएगा और टेक्नोलॉजी आ जाएगी। ठीक है ना, इसी बात पे पढ़ो अगला क्वेश्चन और दो मुझे इसका answer. The Central Industries Security Force Raising Day is celebrated every year on which day? केंद्रीय औद्योगिक औद्योगिक सुरक्षा बल स्थापना दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? 10, 9, 11, 8 या 9? तो मुझे इसके बारे में जानकारी दो जरा जल्दी से। What is the right answer of this question? The Central Industrial Security Force ठीक है, इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, 10 मार्च। ठीक है, तो 10 मार्च को मनाया जाता है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का रेजिंग डे। आगे बढ़ते हैं, तो इसे मनाया जाता है 10 मार्च को because establishment हुआ था सीआईएसएफ का 1969 में, जो कि एक सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है, किसके अंतर्गत? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत, जो कि रिस्पॉन्सिबल है प्रोवाइड करने के लिए सिक्योरिटी कवर अलग अलग public sector undertakings, airport, sea port, power plants और जो बहुत महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट्स हैं, प्रोजेक्ट्स हैं भारत भर में। तो आप देखते होंगे इनकी सिक्योरिटी के लिए सीआईएसएफ को लगाया जाता है। इसका एस्टैब्लिशमेंट जैसा मैंने बताया 10 मार्च 1969 को होता है, इसीलिए इस दिन इसको मनाया जाता है और under an act of parliament with few battalions. ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। Next question, Who has released a book titled India's Struggle for Independence, Gandhian Era? Bharat की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष, गांधीवादी युग नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? V Ramasubramanian, doctor Ashwin Fernandes, Shashi Tharoor, Chetan Bhagat, P Balakrishnan. Let's see कौन है इस बुक के राइटर। तो काफ़ी दिन के बाद हमें एक बुक मिली है। It's a, it's V Ramasubramanian. ठीक है, चलो बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज हैं जस्टिस वी सुब्रमण्यम, जिन्होंने रिलीज की है book India struggle for independence Gandhian era. ये उस बुक के ऑथर कौन है? पी ज्योतिमणि, फॉर्मर जज हैं मद्रास हाई कोर्ट, और जी बालन जो कि फॉर्मर प्रोफेसर हैं हिस्ट्री के, कहाँ? पचैयप्पा कॉलेज तमिलनाडु में। और ये जो बुक है इसमें क्या है, इसमें ये कवर करती है जो एस्पेक्ट्स हैं जैसे कि relevance of Mahatma Gandhi as on date and said the book has to reach the younger generation for simple and better living of people. ठीक है, तो ये जो बुक है गांधी एरा से रिलेटेड है आपकी, और जानकारी देने के लिए इस एरा के बारे में आम जनता, आम जनता का यंगर जनरेशन को ये बुक को रिलीज़ किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसी बात पे कुछ बुक्स देखते हैं हमारे पास कौन कौन सी है। Good morning Sona. India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri, इसे रिलीज किया है डॉक्टर मनसुख मांडविया ने। फिर Modi shaping a global order in flux, JP Nadda. Then the poverty of political economy, how economics abandon the poor, मेघना देसाई। फिर Indians knowledge supremacy, the new dawn, doctor Ashwin Fernandes की है। फिर coaching beyond my days with the Indian cricket team, R Kaushik और आर श्रीधर। ठीक है, नेक्स्ट है Irfan Khan a life in movies, ये है शुभ्रा गुप्ता की बुक। ठीक है, तो ये कुछ बुक्स थी, इनको नोट डाउन कर लीजिएगा और रिविजन ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो गाइज़ ये सारी जानकारी मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगी, जो कि थोड़ी देर में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स और हमारी जो वेबसाइट है test dot ambitious Baba dot com, इसके माध्यम से। तो कृपया रेगुलरली सेशन को फॉलो करिए। रोज़ाना हम काफ़ी रिविजन करते हैं, न्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, क्विज जो है उसको लगाइए, वन लाइनर, एमसीक्यू फॉर्मेट और अलग-अलग पीडीएफ फॉर्मेट्स में हम आपको कंटेंट देते हैं। तो हमसे जुड़े रहिए और रिवीजन करते रहिए, तैयारी जारी रखिए और Current Affairs की वजह से आपका कोई भी एग्ज़ाम रुकने वाला नहीं है, ये हमारी, आ, ये हमारा वादा है आप लोगों को। तो अगर आपने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो कृपया हमारा ऐप प्ले स्टोर से जाइए और इसको डाउनलोड करिए। मेरा नाम मीनम है, आप मुझसे जुड़ सकते हैं ऑन इंस्टाग्राम, फेसबुक और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स के माध्यम से। तो कृपया ज़रूर जुड़ें मुझसे। और अब हम मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में। कितने बजे? ग्यारह बजे, ध्यान दीजिएगा। ये लेक्चर में हम रिवीजन करेंगे वीक के सारे क्वेश्चन। अप्रॉक्सीमेट अप्रॉक्सीमेटली मेरे पास अस्सी क्वेश्चंस होते हैं जिन्हें हम एक साथ डिस्कस करेंगे। तो कृपया रिवीजन के सेशन को ज़रूर ज्वाइन करिएगा। सो सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए और अब मिलते हैं ग्यारह बजे। Thank.